प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज UP की पहली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का मेरठ में शिलान्यास करेंगे। सधरना सरधना के सलावा में गंगनहर किनारे जनसभा का आयोजन है। यहाँ देश भर के पच्चीस हजार खिलाड़ियों समेत कार्यक्रम में एक लाख लोगों के शामिल होने का दावा किया जा रहा है। UP सरकार के अलावा भाजपा संगठन ने भी भीड़ जुटाने की पूरी ताकत लगा रखी है। कार्यक्रम में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और राज्यपाल आनंदीबेन पटेल भी शामिल होंगे। प्रधानमंत्री सेना के हेलीपैड पर विमान से पहुंचेंगे। सुरक्षा व्यवस्था के दौरान कड़े इंतजाम रखे गए हैं। तो मेरठ को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की सौगात आज दे रहे हैं। अठारह की क्रांति का छावनी स्थल था मेरठ और अब शहीदों को नमन भी इस कार्यक्रम के दौरान किया जाएगा। साथ ही पच्चीस हजार से ज्यादा खिलाड़ियों के वहाँ मौजूद रहने की जानकारी है और खिलाड़ियों समेत कुल एक लाख लोग वहाँ पर इस सभा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सुनने के लिए पहुंचेंगे। इस संबंध में भीड़ जुटाने की भी पूरी तैयारियाँ की गई है। तो UP की पहली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का आज शिलान्यास मेरठ को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की सौगात आज देंगे। अठारह की क्रांति के उद्गम स्थल पर शहीदों को नमन वो करेंगे और खिलाड़ियों के साथ संवाद का कार्यक्रम भी उनका रहेगा। साथ ही UP के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और राज्यपाल आनंदीबेन पटेल भी इस कार्यक्रम में उनके साथ मौजूद रहेंगे। सेना के हेलीपैड के द्वारा, सेना के हेलीकॉप्टर के द्वारा हेलीपैड पर उनका विमान उतरेगा, जिसके बाद सीधा कार्यक्रम स्थल पर पहुंचेंगे और मेरठ में पहली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का शिलान्यास उनके द्वारा किया जाएगा। मुख्यमंत्री अशोक।